करने में कुछ टाइम बाकी है।
सर, विधानसभा आप पहुंच गए, जैसा कल आपने कहा था कि आप वोट डालने से पहले मीडिया को बताएंगे कि आप किसे वोट डाल रहे हैं, तो किसके समर्थन में पहुंचे हैं आज?
देखिए जी जी, मैं आज आपके रूबरू मैंने वादा किया था, मैं कल कोई भी अपना कदम उठाने से पहले आप सब मीडिया के साथियों के सामने आके अपनी घोषणा करूंगा और उसको डिस्क्लोज करूंगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, मेरी जो सोच कल से मेरी अंतरात्मा मुझे पूछ रही है, बलराज सिंह क्या करेगा, और मुझसे पूछ रही है क्या बलराज सिंह आप उनके बारे में सोचोगे जिन्होंने इस प्रदेश के किसान के साथ धोखा किया है? क्या आप उनके बारे में सोचोगे जिन्होंने इस प्रदेश में लूट मचाई है? क्या आप उनके बारे में सोचोगे जिन्होंने इस प्रदेश में जिस प्रत्याशी के समर्थक जिन्होंने समर्थक देकर आजाद उम्मीदवार को उठ खड़ा किया है, उस जिन्होंने इस प्रदेश को लूटा है, चाहे वो शराब घोटाले में लूटा हो, चाहे वो रजिस्ट्री घोटाले में लूटा हो, चाहे वो खरीद घोटाले में लूटा हो, चाहे वो और कोई भी घोटाले हैं, इस प्रदेश को लूटने का काम जिन लोगों ने किया है, क्या उसके उम्मीदवार को वोट दोगे? तो मेरी अंतरात्मा ने आवाज दी। मेरे ऊपर बहुत सारी ऑफर भी आई, मुझे पैसे का लोभ लालच भी दिया गया, लेकिन Balraj Kundu वो शख्सियत है, मैं चौधरी देवीलाल की कर्मस्थली से विधायक बनाया हूं लोगों ने, मुझे ना कोई खरीद सकता है, ना कोई मुझे डरा सकता है, ना कोई मुझे धमका सकता है। मैं आज अपना जो पत्ता आपके सामने खोलने जा रहा हूं, वो इस प्रदेश के हक में, इस प्रदेश के साथ मैं आखिरी सांस तक मेरा कुतरा कभी गद्दारी नहीं कर सकता। इस प्रदेश की आवाज़, इस प्रदेश के किसान के लिए, इस प्रदेश के युवा बेरोजगार के लिए, छोटे कर्मचारी, व्यापारी और मजदूर के लिए उसके हक की लड़ाई लड़ता रहूंगा, कभी इस प्रदेश के लोगों के साथ गद्दारी नहीं करूंगा। तो मैं घोषणा करता हूं, मैं कार्तिकेय को अपनी वोट का नहीं दूंगा। दूसरी बात आती है कि अगला वोट कांग्रेस के, तो उसमें एक सवाल मेरे अंतरात्मा मुझसे पूछती है कि क्या कांग्रेस हाईकमान के पास पूरे 2.5 करोड़ के इस हरियाणा प्रदेश में एक भी पढ़ा लिखा कोई उसको ऐसा उम्मीदवार नहीं मिला जो हरियाणा के उम्मीदवार को बनाया जा सके? क्योंकि राज्यसभा का जो सदन है वो सबसे ऊंचा सदन माना जाता है, उसमें हरियाणा का प्रतिनिधित्व करने के लिए राज्यसभा के एमपी हम वहां भेजते हैं हरियाणा प्रदेश। कांग्रेस के हाईकमान ने इस प्रदेश का अपमान किया है, इस प्रदेश के 2.5 करोड़ लोगों का अपमान किया है, और उन्होंने जो है ना एक बाहर के उम्मीदवार को उम्मीद कैंडिडेट बनाकर हमारे बीच में उतारने का काम किया है। तो मैं ऐसे उम्मीदवार को किसी भी सूरत में वोट नहीं दूंगा, ये मेरे हरियाणा प्रदेश के लोगों का अपमान होगा। तो मैं अपना वोट किसी को ना डाल के आज एब्सेंट हो रहा हूं, क्योंकि मैं अपना वोट का प्रयोग कभी भी गद्दारी नहीं कर सकता इस हरियाणा प्रदेश के लोगों के साथ। मैं अपना आज इस पर एब्सेंट रहकर और मैं किसी उम्मीदवार को वोट ना डालकर अपने हरियाणा प्रदेश के लोगों के साथ खड़ा हूं। ऐसे गलत लोगों के उम्मीदवारों को मैं कभी वोट नहीं डाल सकता जिसने इस प्रदेश के किसान, मजदूर, गरीब, कमजोर कर्मचारी और व्यापारी के साथ धोखा करने का काम किया।